आज सुबह से China की स्टॉक मार्केट्स नीचे जा रहे हैं, China की इकोनॉमी को एक और बड़ा झटका लगा है।
कि चाइनीज ने बोलना शुरू कर दिया कि I won't want to be Chinese in my next life. China में जो इकोनॉमिक क्राइसिस है, पूरा का पूरा कंट्री एक जिसको बोलते हैं कि ऐसे मोड़ पर पहुंच गया है जहां पर इन्हें समझ नहीं आ रहा कि ये पूरा जो कॉम्प्लेक्स एक जाल में हम फंसते जा रहे हैं, इसमें से बाहर कैसे निकला जाए।
और अब देखिए ये चार पांच चीजें इस वीडियो से सामने आती है। China की तो भैया उल्टी गिनती, इसलिए हमने टाइटल में डाला पाकिस्तान और China की उल्टी गिनती शुरू।
आप सोच के देखिए, रात के 9 बजे हों, 40 साल का एक आदमी जो पहले किसी कंपनी का चेयरमैन था, आज वो डिलीवरी मैन का काम करता है, सड़कों के साइड पे बैठा हुआ है, वो थोड़ा सा खाना खा रहा है, एग्जॉस्टेड है।
500 से ज्यादा शहर, एक दर्जन से ज्यादा राज्य और साढ़े छह हजार जगहों पर प्रदर्शन है। जी हां, ये आंकड़े निकलकर सामने आए हैं चीन से और ये इस समय कम्युनिस्ट China की हालत को बयां कर रहे हैं।
ये जेडी डॉट कॉम बहुत बड़ी डील है, बहुत बड़ा झटका है China के लिए। वॉलमार्ट का पुल आउट बहुत बड़ा झटका है China के लिए। इसके बाद बहुत सारी छोटी-छोटी कंपनीज, क्योंकि वॉलमार्ट एक इज्जत का भी गेम है, वॉलमार्ट एक ऐसा भी गेम है कि जिसको सब समझते हैं कि वॉलमार्ट ने किया है ना तो बिल्कुल सही किया होगा।
और जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये आंकड़े सिर्फ न्यूज़पेपर्स ने नहीं छापे हैं दुनिया भर के, बल्कि एक्चुअल में ग्राउंड पर हो रहे हैं।
चीनियों की हवा टाइट हो गई पाकिस्तान में, शी जिनपिंग को धमकी मिली अब की बार। और देखिए जो पीछे बीएलए ने करके दिखाया, उसके बाद अगर चीनी डरते हैं तो इनका डरना जरूरी है।
और ये स्टोरी हर घर में चल रही है। और आप सोच के देखेंगे, एक जगह है चंगदू, चंगदू के अंदर 80% फैमिलीज जो हैं बैंकरप्ट हो चुकी हैं। 80%। गवर्नमेंट कहती है कि भाई ये तो एक मार्केट की करेक्शन है, ऑलरेडी प्राइसेस बहुत ज़्यादा हाई हो गए थे, जो 50 लाख रुपए का घर था वो 5 करोड़ का हो गया, अगर आज 2.5 करोड़ का हो भी गया है तो फ़र्क क्या पड़ता है।
नमस्कार दोस्तों, Jai hind. इतिहास में pehli bar चीन में मास लेवल पर Protest हो रहे हैं। बताया जा रहा है कि चीन के 5000 से ज्यादा sehro में लोग सड़कों पर Protest कर रहे हैं। China की कम्युनिस्ट पार्टी ने अपनी पूरी ताकत लगा दी इन्हें रोकने के लिए, लेकिन प्रोटेस्टर की संख्या इतनी ज्यादा है कि अब कम्युनिस्ट पार्टी ने भी अपने हाथ खड़े कर दिए हैं। सबसे खास बात यह है कि Protest करने का इनका कोई एक कारण नहीं है, दरअसल इसके कारण कई हैं। जैसे कि चीन के अंदर हाउसिंग क्राइसिस है, यानी कि पिछले 30 सालों से चाइनीज लोगों ने जो भी कमाई करी है उस कमाई से उन्होंने घर खरीदे हैं और उन घरों में इन्वेस्ट किया है, लेकिन आज उसका परिणाम ये है कि उन घर की कीमत 60 से 70% गिर चुकी है, जिस वजह से उन घर फ्लैट को कोई लेने को तैयार नहीं है। इसीलिए उन घर के ऑनर का गुस्सा chini sarkar पर फूट रहा है। दूसरा इसका असर चीन की जो रियल एस्टेट कंपनियां हैं, जो चीन की इकोनॉमी की रीढ़ मानी जाती हैं, वो भी एक एक कर बर्बाद हो रही हैं। दूसरा कारण ये है कि अर्थव्यवस्था का स्लो होना। चीन की इकोनॉमी इस वक्त डिफ्लेशन में जा रही है और इस वजह से चीन के आम लोग की हालत बदतर हो गई है। तीसरा कारण ये है कि चीन की बड़ी-बड़ी कंपनियां चीन छोड़कर बाहर जा रही हैं और इससे हर हफ्ते लाखों की नौकरी जा रही है। आज चीन की हालत इतनी खराब हो गई है कि चीनी लोग दुआ मांग रहे हैं कि अगले जन्म में वो चीन में पैदा ना हो।
कि चाइनीज ने बोलना शुरू कर दिया कि I won't want to be Chinese in my next life. China में जो इकोनॉमिक क्राइसिस है, पूरा का पूरा कंट्री एक जिसको बोलते हैं कि ऐसे मोड़ पर पहुंच गया है जहां पर इन्हें समझ नहीं आ रहा कि ये पूरा जो कॉम्प्लेक्स एक जाल में हम फंसते जा रहे हैं, इसमें से बाहर कैसे निकला जाए। और ये खुद स्ट्रगल कर रहे हैं। स्ट्रगल्स भी इतनी है, वो वर्किंग क्लास ले लीजिए, मिडिल क्लास ले लीजिए, गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ ले लीजिए, आप भगवान की मार देख लीजिए, वो भी इनके ऊपर पड़ती जा रही है। और ये सारे फैक्टर्स चाइना के फ्यूचर को रीशेप कर रहे हैं। गवर्नमेंट क्या कर रही है इसके ऊपर, मैं वो भी आपको उजागर करूंगा। लेकिन शुरुआत करते हैं आज वर्किंग क्लास से। वर्किंग क्लास में बोलता हूं जो वर्कर है, जो सड़कों पे काम करता है, जो कंस्ट्रक्शन का काम करता है, कोई सफाई का काम कर रहा है, मैं उनसे लेता हूं। जर्नी अपनी वहां से शुरू करते हैं, स्ट्रीट्स ऑफ बीजिंग से, जहां पर जो इकोनॉमिक डाउनटर्न है वो सफा साफ आपको दिखना शुरू हो जाता है बड़े-बड़े सिटीज़ के अंदर। आप सोच के देखिए, रात के 9 बजे हों, 40 साल का एक आदमी जो पहले किसी कंपनी का चेयरमैन था, आज वो डिलीवरी मैन का काम करता है, सड़कों के साइड पे बैठा हुआ है, वो थोड़ा सा खाना खा रहा है, एग्जॉस्टेड है पूरा दिन भागा दौड़ी करने के बाद, और वो अपने फैमिली के साथ बात कर रहा है, बच्चों को सोने के लिए बोल रहा है कि भैया आप सो जाओ, मैं तो रात को 12-1 बजे आऊँगा। क्यों? क्योंकि जब तक वो सुबह से लेकर रात तक बार-बार डिलीवरीज नहीं करेगा, वो शाम को 100-200 रुपये नहीं कमा सकता। और ये आदमी बोलता है कि भाई जब आप बात करते हो डिलीवरी वालों से, जो हमारे घर में भी यहाँ पे डिलीवरी वाले लोग आते हैं, कोई पहले किसी कंपनी में सीईओ था, कोई वहाँ पे मैनेजर था, कोई चेयरमैन था, आज डिलीवरी बॉय का काम कर रहे हैं। और वो बोलते हैं कि भाई अब पैसा ही नहीं रहा इस काम के अंदर भी। रोते हैं वो कई बार, और वो बोलते हैं कि हमारे पास टाइम ही नहीं है अपने बच्चों का देख रेख करने के लिए, उनको मिलने का भी टाइम नहीं है ना, अपने पेरेंट्स को जो उनके बूढ़े माँ बाप हैं, क्योंकि सबका एक एक बच्चा है, उनको भी देख रेख करने का टाइम नहीं है। और रात को लेट लेट तक ये काम करते रहते हैं, रनिंग अराउंड सिर्फ इसलिए कि कुछ सिक्के ये कमा लेंगे। थके हारे आपको चेहरे दिखते हैं सब जगह पे, ये वर्किंग क्लास के। और यही चीज़ है जो यहाँ पे जो कंस्ट्रक्शन की साइट्स हैं वहाँ पर भी यही हाल है, आइसोलेटेड है बिल्कुल, सब कुछ बंद है एक तरह से, बहुत कम कंस्ट्रक्शंस चल रही हैं। और पूरे चाइना में आपको यही माहौल दिखता है। मिलियंस ऑफ वर्कर्स बिना जॉब के बैठे हैं और क्या बोल रहे हैं, नेक्स्ट लाइफ में I will not be a Chinese. ऐसी डेक्लरेशन है लोगों की तरफ से, डेस्पेयर है जिसको बोलते हैं कि मायूसी है पूरे इकोनॉमी के अंदर। और जो ये इकोनॉमी थी इतनी राइज कर रही थी, ये पागल हो गए थे, इन्होंने कभी भी ये चीज़ें नहीं देखी थी अपनी लाइफ में।
और अनएम्प्लॉयमेंट, अनएम्प्लॉयमेंट को तो नामो निशान नहीं था यहाँ पर। और आज ये हालत है कि जॉब ढूंढने पे भी मिलती नहीं है। तो मिडिल क्लास है वो पिसता जा रहा है, काम ही नहीं है। और मिडिल क्लास जो था वो श्रिंक होता जा रहा है। भारत में मिडिल क्लास बढ़ रहा है, चाइना में श्रिंक हो रहा है। और ये चीज़ होती भी है हर इकोनॉमी में। जब इकोनॉमी राइज करती है तो मिडिल क्लास बढ़ता है, जब श्रिंक होती है, डिप्रेशन आता है, तो वो कम होने शुरू होते हैं। भारत में भी ये टाइम आएगा, अभी देर है, अभी नहीं। और इसके कॉन्सिक्वेंसेस जो हैं वो इतने ज़्यादा गहरे हैं कि भाई एक मेरा दोस्त है यहाँ पर, उसका हाल है कि वो बहुत बड़ी अच्छी जॉब कर रहा था, जो चाइनीज़ ड्रीम बोलते हैं उसमें वो रह रहा था। उसकी वाइफ भी बहुत अच्छा काम कर रही थी, दोनों की जो इनकम है वो एक करोड़ से ज़्यादा थी साल की। बड़ी ही कंफर्टेबल लाइफस्टाइल, बहुत बढ़िया घर, उनका अपार्टमेंट था। डॉटर जो थी वो एक प्राइवेट स्कूल में पढ़ती थी जिसमें सारे टीचर्स फॉरेन के थे, यानी कि एक high end middle class life वो जी रहा था यहाँ पर। लेकिन जैसे ही कोविड का टाइम आया, उस आदमी की जॉब हाथ से निकल गई और जो मॉर्टगेज था घर का, उसकी जो किश्तें हैं वो भरनी मुश्किल हो गई। जो डॉटर है उसकी ट्यूशन की फीस देना मुश्किल हो गया, यानी कि उनको हर चीज़ को कट करना पड़ा। बच्ची जो है वो प्राइवेट स्कूल में नहीं पढ़ती, गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ती है अभी, क्योंकि वहाँ पर एजुकेशन फ्री है। सारी सोशल एक्टिविटीज़ का बाहर जाके खाना खाना हो रहा है, सब खत्म कर दिया। और ये घर को कैसे बचाया जाए उसके पीछे लगे हैं। घर हाथ से निकल गया है, अब मैरिज में भी डाइवोर्स हो गया उनका, दे हैव बीन सेपरेटेड। ये ऐसी स्टोरीज आपको बहुत सुनने को मिलेंगी चाइना में आज की डेट पे, और ये स्टोरी हर घर में चल रही है। और आप सोच के देखेंगे, एक जगह है चंगदू, चंगदू के अंदर 80% फैमिलीज जो हैं बैंकरप्ट हो चुकी हैं। 80%। गवर्नमेंट कहती है कि भाई ये तो एक मार्केट की करेक्शन है, ऑलरेडी प्राइसेस बहुत ज़्यादा हाई हो गए थे। जो 50 लाख रुपए का घर था वो 5 करोड़ का हो गया। अगर आज 2.5 करोड़ का हो भी गया है तो फर्क क्या पड़ता है, लेकिन इसके रिपल इफेक्ट्स होते हैं।
अमेरिका और चाइना की दोनों की इकोनॉमी में दिक्कतें हैं, बट अमेरिका के फंडामेंटल स्ट्रांग हैं। American capitalism is not sustainable, ये मैं सालों से कहता रहा हूँ। Ultimately it's not sustainable. But China में सब कुछ ही नकली है। बट अब ये देखना है हु कॉन्क्स ऑफ फर्स्ट। मेरा अनुमान है चाइना विल कॉन्कर फर्स्ट। अगर चाइना कॉन्क्स ऑफ फर्स्ट, पाकिस्तान वगैरह को तो नुकसान होगा, पर हमें और बहुत सारे वर्ल्ड को बहुत इसका फायदा होगा। एक पहले झटका लगेगा सबको, but ultimately in the long run it will be good for us, for Americans, for the democracies and for the world as such. Pakistan is anyway lost case, sir. By the grace of God, maybe next time, this time, आज का दिन, आज का समय next year in 2025, there may be no Pakistan. We might have तीन चार छोटे मोटे countries which have been formed out from Pakistan.